यह सीन ऐसा था कि शौगता फैक्टरी की रिस्पॉंसिबिलिटी सारी संभाल चुकी है और उसके बाद कुछ तो गडबड हुई है ऐसा सब लोगों ने जैसे कि आपने सीन में देखा एंटिसेबेट करी लिया है कि कुछ गडबड हुई है और शौगता को यह आदत है कि गवरा जाती है तो बहुत जादा खाने लग जाती है तो वही हो रहा था उसके साथ में बहुत जादा खाना खाने लग थी बहुत जादा रिक्वस्ट करने लग देए और सब लोग है रहान हो थे वैसे तो यह डाइटिंग कर रही होती है और आज यह मखन और टोस्ट और ब्रेड और सब खाये जा रही है एक के बाद एक यह था वो फैक्टरी में जो प्रॉब्लम है वो अभी रिवील नहीं हुई है तो वो मैं नहीं बता हम गया आपको लेकिन वो प्रॉब्लम कही ना कहीं शौगता के वज़े से हुई है अफकोस सलूशन निकालने के लिए तो हमारी पास है ना हमारी बहु माई रजनी कांथ तो वो साही सलूशन निकालेती है वो जल्दी सॉल्व कर देगी इस प्रॉब्लम को भी हलाकि हम लोग चाहेंगे कि हम अपनी तरीकी से सॉल्व करें बट उसका जो सही तरीका होगा वो रजनी कांथी निकालेगी अगे ट्विस्ट ऐसा कुछ नहीं है और इनफाक्ट ट्विस्ट तो तभी देखने में मज़ा आता है जब सर्प्राइज हो है ना अगर मैं पहले ही ट्विस्ट बता दूँगे फिर तो आपको पता ही होगा फिर आपको क्या मजाएगा फैंस को ये कहना चाहूंगी कि आप इसी तरह सामें प्यार देती रहिए हमारा शो रात के आठ बज़े ही देखी रिपीट टेलकास का मत वेट कीजिए और देखती रहिए और प्यार देती रहिए दिपावली के लिए आप सभी दर्शिकों को हार्दिक शुबकामना है आप सब की दिवाली की आप सब को हार्दिक शुबकामना है आप सब